नमस्कार, मैं हूं आशीष। धर्म कर्म में अब बात करते हैं आज के पंचांग की।
बुधवार 2 नवंबर 2022, शुभ विक्रम संवत दो हज़ार उनासी, संवत्सर का नाम नल, शाके संवत उन्नीस सौ चवालीस, हिजरी संवत चौदह सौ चवालीस, मुस्लिम मास रबीउल सानी छः, आयन दक्षिणायन ऋतु हेमंत मास कार्तिक पक्ष शुक्ल।
अब बात करते हैं आज की तिथि की और आपको बताते हैं कि ये किस तरह से आपके लिए फलदायी होगी।
shubh tithi नवमी रिक्ता संज्ञक तिथि रात्रि नौ बजकर दस मिनट तक, तदंतर दशमी पूर्णा संज्ञक तिथि प्रारंभ हो जाएगी। नवमी तिथि में विग्रह, कलह, जुआ, मदय, आखेट, अग्निवेश और शस्त्र संबंधी कार्य विशेष रूप से सिद्ध होते हैं। शुभ कार्यादि शुभावय नहीं किए गए हैं।
चलिए अब आपको बताते हैं नक्षत्रों का आज कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहेगा और आपके ऊपर इसका क्या असर रहेगा।
नक्षत्र धनिष्ठा चर्व उधवमुख संज्ञक नक्षत्र रात्रि इकतालीस तक, तदुपरांत शतभिषा चर्व उधवमुख संज्ञक नक्षत्र है। धनिष्ठा नक्षत्र में यदि समय व तिथि आदि शुभ हो तो मुंडन, जनेऊ, युद्ध, सवारी, घर, बाग बगीचा, अलंकार व प्रतिष्ठादिक कार्य शुभ होते हैं।
अब बारी है आपको आज के योग बताने की, साथ ही हम आपको बताएंगे आज का विशिष्ट योग।
योग गण्य नामक नैसर्गिक अशुभ योग प्रातः दस बजकर छब्बीस मिनट तक, तदंतर वृद्धि नामक नैसर्गिक शुभ योग है। विशिष्ट योग रवि योग नामक शक्तिशाली शुभ योग संपूर्ण दिवारात्रि है। रवि योग सभी तिथि, वार, नक्षत्र जन्य कुयोगों की अशुभताओं को नष्ट कर शुभ कार्यक्रम के लिए मार्ग प्रशस्त करता है। करण बालव नामकरण प्रातः दस बजकर सात मिनट तक, तदंतर कौलव व तैतल आदि करण क्रमशः है।
अब जान लीजिए आज के व्रत, त्योहार, उत्सव और विशेष आयोजन के बारे में।
व्रतोत्सव आज आंवला नवमी, अक्षय कुष्मांड नवमी, श्री हरि जयंती, कृत युगादि, पंचक प्रारंभ दोपहर बाद दो सोलह से, मथुरा प्रदक्षिणा तथा जंगधात्री पूजा बंगाल में।
अब आपको बताते हैं चंद्रमा की स्थिति कैसी है, दिशाशूल किस दिशा में रहने वाला है और राहु काल का समय कौन सा रहेगा।
चंद्रमा चंद्रमा दोपहर बाद दो सोलह तक मकर राशि में, इसके बाद कुंभ राशि में रहेगा। दिशाशूल बुधवार को उत्तर दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज दक्षिण व पश्चिम दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहु काल मध्यमान से दोपहर बारह बजे से दोपहर बाद डेढ़ बजे तक राहु काल वेला में शुभ कार्यक्रम यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
अब आपको बताते हैं शुभ मुहूर्त और shreshth choghadiye, यानी कौन सा समय आपके किस कार्य के लिए उत्तम होगा।
शुभ मुहूर्त उपर्युक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योगानुसार आज किसी शुभ मांगलिक कार्य आदि के शुभ व शुद्ध मुहूर्त नहीं है। शेष चौघड़िया सूर्योदय से प्रातः नौ छब्बीस तक लाभ व अमृत, पूर्वाह्न दस अड़तालीस से दोपहर बारह दस तक शुभ तथा दोपहर बाद दो पचपन से सूर्यास्त तक सर्वलाभ के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं, जो आवश्यक शुभ कार्यक्रम के लिए अति उत्तम है। बुधवार को अभिजीत नामक मुहूर्त शुभ कार्यों में वर्जित माना गया है।
अब आपको बताते हैं आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में।
आज जन्म लेने वाले बच्चे या जन्म लेने वाले बच्चों के नाम ग, गी, गु, गे, गो आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। दोपहर बाद दो सोलह तक जन्मे जातकों की जन्म राशि मकर व इसके बाद जन्मे जातकों की जन्म राशि कुंभ है। मकर व कुंभ दोनों राशियों के स्वामी शनिदेव हैं। इनका जन्म ताम्रपात से है। सामान्यतः ये जातक साहसी, राग विद्या में रुचि रखने वाले, धार्मिक प्रवृत्ति, ऐश्वर्यवान, संपन्न और माननीय होते हैं। इनका भाग्योदय 28-30 वर्ष की आयु तक प्रायः होता है। मकर राशि वाले जातकों को नौकरी व्यवसाय में सफलता मिलेगी, नया वाहन आ सकता है।
तो आपने जान लिया आज के पंचांग, ग्रह नक्षत्र, चौघड़िया और आज जन्म लेने वाले बच्चों के बारे में। लेकिन ये भी ध्यान रखने वाली बात है, जैसा हम आपसे हमेशा कहते हैं कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर विश्वास रखते हैं। ईश्वर से कामना है आज का आपका दिन मंगलकारी हो। नमस्कार।